गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग कोणों के प्रकार के बारे में जानेंगे। कोणों के प्रकार के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम लोग है जानते हैं समकोण। समकोण क्या होता है कि जब दो रेखाएं एक दूसरे को लंबवत काटती है तो समकोण बनता है। समकोण का मान 90 डिग्री होता है, अर्थात जिस कोण की माप 90 डिग्री हो उसे हम समकोण कहते हैं। यहाँ दो रेखाएं हैं, एक रेखा सी डी है और एक रेखा ए बी है, या तो ऐसा कह सकते हैं एक रेखा ए बी है, एक रेखा सी डी है, दोनों एक दूसरे को लंबवत काट रही है, है ना, बिल्कुल सीधे में काट रही है। तो ये सारा जो कोण बना ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री है और ये 90 डिग्री है। तो 90 डिग्री को, 90 डिग्री कोण को हम लोग क्या कहेंगे, समकोण, क्योंकि क्यों, सब कोण बराबर है, सभी कोण, चारों कोण जो है बराबर है, इक्वल है, इसलिए इसे समकोण कहते हैं। 90 डिग्री के कोण को हम लोग क्या कहते हैं, समकोण। अब क्या है न्यून कोण। न्यून कोण किसे कहते हैं, वह कोण, वह कोण जिसकी माप समकोण अर्थात 90 डिग्री से कम हो उसे न्यून कोण कहते हैं। ठीक है, 90 डिग्री से कम हो, ये हमारा क्या था, 90 डिग्री था, ठीक है, इससे कम हो मान, ठीक है, 90 से कम होना चाहिए, क्यों नहीं 89 हो, 89 भी है तो वो भी न्यून कोण है, 88 भी है वो भी न्यून कोण है, 89.5 है वो भी न्यून कोण है, 1 डिग्री न्यून कोण है, 60 डिग्री न्यून कोण है। बिल्कुल जीरो से लेकर के, जीरो से लेकर के 90 के पहले तक, माने 90 से कम जितने हैं सारे न्यून कोण हैं। अब हम जानते हैं अधिक कोण। अधिक कोण क्या है, वह कोण जिसकी माप समकोण अर्थात 90 डिग्री से अधिक हो और 180 डिग्री से कम हो, ठीक है, 180 डिग्री से कम हो उसे हम अधिक कोण कहते हैं। 90 से अधिक होना चाहिए और एक सौ अस्सी डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री से कम, अर्थात 90 के बाद हम लोग ले सकते हैं इक्यानवे, बिरानवे, तिरानवे, ठीक है, ये 90 है, 90 से अधिक, ठीक है, 90 से अधिक कुछ भी हो लेकिन 180 से कम होना चाहिए, 180 से कम होना चाहिए। आगे हम लोग अभ्यास को देखते हैं। जिन अक्षरों में समकोण दिखता है उसमें घेरा लगाइए। तो इसमें कोई समकोण है नहीं, इसमें कोई समकोण है नहीं, यहाँ समकोण दिख रहा है, इस सब में समकोण दिख रहा है, इसमें भी समकोण है। हम बड़ा इसको बना के देखते हैं, देखिए एफ, ठीक है, तो यहाँ आपका समकोण है, यहाँ आपका समकोण है, यहाँ भी आपका समकोण है, ठीक है, यहाँ भी समकोण बन रहा है, इसे भी घेरा लगाएंगे, इसे भी घेरा लगाएंगे, यहाँ कोई समकोण नहीं बन रहा है, यहाँ न्यून कोण बन रहा है। समकोण बनाने वाली घड़ी पर सही का चिन्ह लगाइए। तो यहाँ देखिए समकोण बना रहा है, ये समकोण बना रहा है नहीं, ये समकोण बना रहा है तो बना रहा है, ये बना रहा है नहीं बना रहा है, ठीक है। समकोण का चिन्ह इस प्रकार होगा, बिल्कुल लंबवत, ठीक है, ना कम ना ज़्यादा, ठीक है।
अब नीचे दिए गए चित्र में न्यून कोण, समकोण तथा अधिक कोण पहचान कर बॉक्स में नाम लिखे। तो ये नब्बे से कम है, नब्बे बिल्कुल सीधे में होता है, ठीक है, नब्बे से कम है तो इसका नाम क्या हो जाएगा? न्यून कोण। ये क्या हो जाएगा? न्यून कोण। और ये भी क्या हो जाएगा? न्यून कोण, ठीक है। और ये क्या है? ये है समकोण। और ये नब्बे से, यहाँ नब्बे होता है, इसे नब्बे से ये अधिक हो गया, नब्बे से अधिक हो गया तो ये क्या है? अधिक कोण। क्या है? अधिक कोण, ठीक है। ये भी, ये, ये क्या है? ये भी न्यून कोण है, नब्बे से कम है, ये भी नब्बे से कम है, ये भी न्यून कोण है, ठीक है। यहाँ हमें कोण देखकर नाम लिखना है, ये तीस डिग्री अर्थात नब्बे से कम तो ये न्यून कोण होगा, साठ डिग्री नब्बे से कम न्यून कोण होगा, एक सौ पाँच डिग्री नब्बे से अधिक है और एक सौ पाँच से कम है तो ये क्या होगा? अधिक कोण, ठीक है। नब्बे से कम न्यून कोण, ये नब्बे से अधिक है और एक सौ अस्सी से कम है तो ये होगा अधिक कोण, ये भी होगा अधिक कोण। इस प्रकार आप सारे एक्सरसाइज को अच्छे से बना सकते हैं। आप यहाँ एक महत्वपूर्ण सवाल है, आप यहाँ देखिए आकृति दिया गया है O A O B O C O D O E, तो कहता है ए ओ बी कौन है? ए ओ बी देखिए, ए ओ बी, ए ओ बी यहाँ ये क्या है? नब्बे डिग्री कोण बन रहा है, तो ये क्या है यहाँ? समकोण, तो इसे हम यहाँ लिख देंगे समकोण, ठीक है। सी ओ डी देखिए, सी ओ डी ये भी नब्बे डिग्री है, तो ये भी समकोण लिख देंगे। B O D, B O D देखिए, बी ओ डी यहाँ से यहाँ तक ये नब्बे से अधिक है तो ये क्या हो जाएगा? अधिक कोण। यहाँ क्या लिख देंगे? अधिक कोण, ठीक है। E O D, E O D यहाँ भी नब्बे बन रहा है तो ये समकोण होगा। ए ओ ई, ए ओ ई ये नब्बे से कम है तो ये क्या हो जाएगा? न्यून कोण। क्या हो जाएगा? न्यून कोण। ए ओ सी, तो ए ओ सी, ए ओ सी तो ये भी नब्बे से अधिक हो जाएगा हमारा, तो ये हो जाएगा अधिक कोण। इस प्रकार हमने पहला पाठ को अच्छी तरह से देखा और इस वीडियो में हम लोग कोणों के प्रकार के बारे में समझे और, और भी कई चीज़ें हम लोग को सीखना है। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और इसके पहले का वीडियो ज़रूर देखिएगा जिसमें मैंने बिंदु, रेखा, रेखाखंड, किरण की चर्चा की है। रेखाखंड को खींचकर दिखाया गया है कौन कैसे बनते हैं और चांद की सहायता से कौन, कौन कैसे बनाए जाते हैं, उन सारी चीज़ों को बहुत बारीकी से बताया गया है। तो आप उस वीडियो को जा कर के देखिए, अच्छा लगता है तो लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच उसे शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय झारखंड।